विद्यार्थी मित्रों, मैं हूँ Raghubhai M Patel, Shah S D high school Kukarwada, कक्षा नौ, विषय हिंदी के इस क्लास में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पाठ ग्यारह, एक यात्रा यह भी का के स्वाध्याय का अभ्यास करेंगे। तो चलिए स्वाध्याय हम देखते हैं। तो पहला, एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए। लेखक को ग्वालियर क्यों जाना पड़ा? उत्तर, लेखक को एक डॉक्टर से मिलने के लिए ग्वालियर जाना पड़ा। दूसरा प्रश्न, लेखक के न कहने पर भी ऑटो वाला उनका इंतजार क्यों करने लगा? लेखक के न कहने पर भी ऑटो वाला उनका इंतजार करता रहा क्योंकि वह उन्हें होटल तक भी पहुंचाना चाहता था। लड़की ने मोहन से दिंदियाते हुए क्या कहा? उत्तर, लड़की ने दिंदियाते हुए मोहन से कहा, मुझे बचा लो। चौथा प्रश्न, मोहन लड़की से विवाह करने क्यों तैयार हो गया? उत्तर, लड़की सुंदर और परिचित थी, शादी न करे तो उसकी ज़िंदगी खतरे में पड़ने की संभावना थी, इसलिए मोहन उससे विवाह करने के लिए तैयार हो गया। पांचवा प्रश्न, थानेदार की क्या विशेषता थी? थानेदार की यह विशेषता थी कि वह कवि भी था और उसकी कविताएँ मानवीय संवेदना से भरी होती थी। छठा प्रश्न, मोहन ने ज़्यादा पैसे लेने से क्यों इनकार किया? उत्तर, मोहन ने ज़्यादा पैसे लेने से इनकार किया क्योंकि लेखक दंपति से मिला प्रेम उसके लिए पैसों से बढ़कर था। आगे दो तीन वाक्यों में उत्तर दीजिए। उसमें पहला प्रश्न है, लेखक ने ऑटो वाले की बात को स्वीकृति क्यों दी? उत्तर, लेखक ने ऑटो वाले की जिद और आवाज़ में एक प्रकार का आकर्षण महसूस किया। उससे प्रभावित होकर उन्होंने उसके रिक्शा में बैठने की स्वीकृति दी। दूसरा प्रश्न, मोहन की पारिवारिक स्थिति क्या थी?
उत्तर, मोहन का घर आगरा में था। माँ बाप के गुजर जाने के बाद बड़े भाई ने उसकी परवरिश की। बड़ा भाई वकील था और शादीशुदा था। मोहन बीए पास करने के बाद नौकरी खोज रहा था। तीसरा प्रश्न, लड़की किस बात के लिए तैयार नहीं थी, क्यों? उत्तर, लड़की के माँ बाप उसे एक अधेड़ के साथ बेच रहे थे। लड़की उस कुसट के साथ जाने को तैयार नहीं थी क्योंकि इससे उसकी ज़िंदगी बर्बाद होने की संभावना थी। चौथा प्रश्न, लेखक मोहन को बहुत बड़ा क्यों बताते हैं? उत्तर बड़े बड़े लोग नारी हित की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, पर उन्हें व्यवहार में नहीं लाते। इसके बदले मोहन ने एक लड़की को पत्नी बनाकर उसे दुर्दशाग्रस्त होने से बचा लिया। इसी मानवतापूर्ण व्यवहार के कारण लेखक उसे बहुत बड़ा बताते हैं। आगे विस्तार से उत्तर दीजिए। उसमें पहला प्रश्न, लेखक यात्रा से क्यों डरते थे? उत्तर, लेखक यात्रा प्रिय नहीं थे। यात्रा पर निकलते समय वे सोचते कि रास्ते में न जाने कैसे कैसे लोग मिलेंगे, नए शहर के लोगों का कैसा व्यवहार होगा। सबसे अधिक परेशानी उन्हें ऑटो वाले के बारे में सोचकर होती थी। नए शहर में ऑटो वाले मनमाना किराया मांगेंगे। इन्हीं कारणों से लेखक यात्रा से डरते थे। दूसरा प्रश्न, मोहन का चरित्र चित्रण कीजिए। उत्तर, मोहन बीए पास कर एक मोहन बीए पास एक सुशिक्षित युवक है। उसकी आकर्षक और अपनेपन से भरी वाणी पराया को भी अपना बना लेती है। वह धन से अधिक आत्मीय संबंधों को महत्व देता है। संकट में पड़ी एक लड़की को अपनाकर वह अपने साहस और मानवता का परिचय देता है। उसे अपनाने में वह अपने पारिवारिक रिश्ते की बलि देने में भी संकोच नहीं करता। अपने उन्हीं गुणों के कारण मोहन लेखक की नज़रों में बहुत ऊँचा उठ जाता है।
तीसरा प्रश्न, लेखक के साथ मोहन ने अपनापन कैसे जताया? उत्तर, मोहन ने शुरू से ही अपने प्रेमपूर्ण व्यवहार से लेखक का दिल जीत लिया था। वह लेखक को बाबूजी और उनकी पत्नी को अम्मा कहता था। स्टेशन पर विदा होते समय लेखक ने उसे पाँच सौ रुपये देने चाहे तो मोहन ने लेने से इनकार कर दिया। लेखक और उनकी पत्नी को पाकर उसे लगा जैसे उसे माँ बाप मिल गए। उस सुख के सामने उसे पारिश्रमिक के पैसे लेना तुच्छ लगा। पारिश्रमिक के पैसे लेने में उसे एक तरह का अपना परायापन महसूस हुआ। लेखक को, लेखक के पैसे लेने से उन्हें एक तरह का परायापन महसूस हुआ। लेखक को अपना फ़ोन नंबर देकर उसने उनसे संपर्क बनाए रखने का आग्रह किया। इस प्रकार लेखक के साथ मोहन ने अपनापन जताया। आगे चौथा, निम्नलिखित विधान किसने किससे क्यों कहा? उसमें पहला, इससे विवाह करना प्रीतिकर भी होगा और मानवीय भी। उत्तर, यह विधान मोहन ने थानेदार से कहा क्योंकि लड़की सुंदर और परिचित थी। दूसरा, भाई हर क्षेत्र में कोई न कोई मसीहा दिखाई पड़ ही जाता है। यह विधान लेखक ने मोहन से कहा क्योंकि थानेदार ने लड़की की शादी कराने की, कराने में मदद की थी। तीसरा, मुझे इतना पराया न कीजिए बाबूजी। उत्तर, यह विधान मोहन ने बाबूजी से कहा क्योंकि वे मोहन को आग्रह कर मोहन को आग्रह देकर पारिश्रमिक दे रहा था। आगे सही शब्द चुनकर योग्य उत्तर दीजिए। उसमें पहला है, ऑटो वाले ने लेखक को नई जगह पर पहुँचा दिया क्योंकि डॉक्टर ने क्लिनिक की जगह बदल दी थी, क्योंकि डॉक्टर ने क्लिनिक की जगह बदल दी थी। दूसरा, बात करते हुए मोहन रुक गया और चुप्पी सी छा गई क्योंकि कोई अवांछित घटना घटी थी। तीसरा, लेखक को मोहन की बात कहानी कथा सुन रहे हो ऐसी लगी क्योंकि लेखक सोचने लगे कि कोई थानेदार ऐसा सहृदय व्यवहार कर सकता है। आगे चौथा, मोहन ने ज़्यादा पैसे देने से इनकार कर दिया क्योंकि मोहन चाहता था कि उसे इतना पराया न समझा जाए। छठा प्रश्न, निम्नलिखित मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए। उसमें पहला, पाला पड़ना। पाला पड़ना का अर्थ है संबंध जुड़ना। वाक्य, मुझे पता नहीं था कि तुम जैसे लोगों से मेरा पाला पड़ेगा। दूसरा, असमंजस में पड़ना। असमंजस में पड़ना अर्थात उलझन में पड़ना, निर्णय न कर पाना। वाक्य, आप कहाँ इलाज कराएँगे ऐसा पूछने पर पिताजी असमंजस में पड़ गए। तीसरा, दामन थाम लेना यानी आश्रय लेना। वाक्य, बड़े भाई का दामन थाम कर वह शहर में रहने लगा। आगे, निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखिए। वांछित, अवांछित, परिचित, अपरिचित, समस्या, समाधान, मसीहा, शैतान, प्रीति, नफरत, संतोष, असंतोष, शोषण, पोषण। तो इस तरह यहाँ पर स्वाध्याय समाप्त हुआ। धन्यवाद।